हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं हमरा यूटूब चनल चोपडा एजूकेशन और मैं हूँ हरसाय चोपडा आज इस वीडियो में हम MCC के सेकंड राउंड के एस्पेक्टेड कटोफ के बारे में बात करेंगे क्या रह सकती है कटेगरिवाइज आल इंडिया कोटा की क खेयर करें तो दोस्तो मैं जो यह कटोफ बताने वाला हूँ हो सकता है यह आपके आसा के अनुरूप ना हो लेकिन यह कटोफ जो निकाली गई है यह प्रिविएश येर के डाटा को देखते हुए वह परजेंट शिनीरियो जो चल रहा है उसके मुताबिक यह कटोफ मैंने सकती है मैं यह नहीं मानता कि एगजेक्ट ही कटोफ रहेगी क्योंकि कटोफ बताने वाला कोई भगवान नहीं होता है इसमें कटोफ उपर या नीचे जा सकती है दोस्तों तो यह कटोफ जो है यह मैंने वैसे निकाली प्रिविएश येर को डाटा को देखते हुए तो यह एगजेक्ट ही जाने की संभावना है इसके बाद में बात करें हम डिम्ड युनिवर्सिटी की तो डिम्ड युनिवर्सिटी में तीन ऐसी उनिवर्सिटी हैं जो केमसी मनिपाल के मैंगलोर कैमपास और मनिपाल कैमपास इसके बाद में हमदर्द और लोनी यह तीनों ही से ग्रसडर Latres बार अभर बात नंबर तक ये कटोफ ज्यादा जा सकती है इसके बाध में बाकी डिम्ड उन्यछी की कटोफ पांच या साथ या दस नंबर तक डाउन रेने की समाऊना है तो दोस्तों यह सम्बाऊना एक कटोप की इसके बा Adapt करें हम schedule की तो MCC का जो schedule है वो second round का registration 9 जुलाई से 11 जुलाई 5 बजे तक है आप registration कर सकते हैं 9 जुलाई से 11 जुलाई इसमें जिन्होंने पहले registration कर रखा है जिनको seat नहीं मिली है या seat मिली है उसको छोड़ दी है तो उनको दुबारा registration करने के आवश्यक्ता नहीं है इसके बाद में इसमें fresh candidate भी registration कर सकते हैं जो already registered candidate है उनको 24 फिल दुबारा करनी है इसके बाद में जो new registered candidate है उनको तो दुबारा 24 फिल करनी ही है इसके बाद में जो इसका locking और 24 locking system है ये 12 जुलाई को होगा और processing of result होगा 13 जुलाई को 15 जुलाई को इसका result आ जाएगा और college में reporting होगी 15 जुलाई से 22 जुलाई 2019 तक तो ये इसका second round का schedule है अगर जिसने registration नहीं किया है वो 9 जुलाई से registration कर सकते हैं fresh registration कर सकते हैं इसके लिए और fees का payment कर सकते हैं मैं आपको यहां बता दूं कि जो फीज लगती है registration की वो जनरल category की 10,000 रूपीज है OBC, SC, ST की 5,000 रूपीज है इसके अलावा जो डिम्ड के लिए registration करेंगे उसकी 2 लाख रूपे security है इसमें तो दोस्तों यह जानकारी थी cut-up और schedule के बारे में आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकोन फ्रेस करें वीडियो को लाइक वाज यादा शेयर करें मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आप से विदा जय है हिंद